तो यहाँ पे स्क्रीन पे आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, पूरे तेरह हज़ार का इमरजेंसी में लोन मुझे मिला है। देखिए, इमरजेंसी कभी किसी को बताकर नहीं आता है। अगर आपको तुरंत पैसा चाहिए, अर्जेंट पैसा चाहिए, आपके पास कोई भी अदर डॉक्यूमेंट्स नहीं है, सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर आप लोन लेना चाहते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ एक ऐसा कंपनी जो एनबीएफसी से रजिस्टर है और आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर पूरे एक लाख तक का पर्सनल लोन दे सकता है। कैसे कर कर अप्लाई करना है, कौन सा एप्लीकेशन है, क्या एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। देखिए, जब भी मैं किसी एप्लीकेशन पर वीडियो बनाता हूं तो उस एप्लीकेशन पर मैं खुद ट्राई करता हूं। तो यहां पे स्क्रीन पे देखिए पूरे तेरह हज़ार का अप्रूवल आया है, इसीलिए मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताऊंगा, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल वाले नोटिफिकेशन को बेल आउट करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहता हूं। तो देखिए, अगर आप किसी कंपनी से लोन लेना चाहते हैं तो सबसे पहले उस एप्लीकेशन के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के पास होना चाहिए, ठीक है, कि क्या कंपनी इंटरेस्ट कितना लगाता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देता है, क्या एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये जो लोन कंपनी है मिनिमम आपको पाँच हज़ार और मैक्सिमम जो है वो एक लाख तक का लोन देता है। तो अगर आपका ज़रूरत पाँच हज़ार का है तो आप पाँच हज़ार अप्लाई करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं कि आपको दो हज़ार तीन हज़ार अप्लाई करना है। कम अमाउंट अप्लाई करेंगे तो लोन रिजेक्ट होगा। मिनिमम पाँच हज़ार, मैक्सिमम एक लाख, ठीक है। अब यहाँ पे एनुअल इंटरेस्ट कितना लगेगा, तो एनुअल का जो इंटरेस्ट लगेगा वो चौबीस परसेंट से लेके छत्तीस परसेंट पर एनम के हिसाब से होगा। एक साल का जो है ये जो इंटरेस्ट बता रहा है ये एक साल का है, ठीक है। अब यहाँ पे रिपेमेंट करने का टाइम भी कितना मिलेगा, तो इक्यानवे दिन, यानी कि नब्बे दिन, इक्यानवे दिन से लेके चौबीस महीना, वो डिपेंड करता है कि कितना लोन अमाउंट आप ले रहे हैं, कितना दिन के लिए ले रहे हैं, उस बेस पर आपको टाइम मिलेगा। कुछ प्रोसेसिंग चार्ज भी कटेगा, जैसे कि अदर एप्लीकेशन पे कटता है तो इसमें भी कटेगा। इसमें होगा दो परसेंट से लेके सात परसेंट प्लस जीएसटी, मतलब प्रोसेसिंग चार्ज कटेगा, साथ में जो गवर्नमेंट का जीएसटी है वो भी कटेगा, जो उसी में आपका कटेगा। और उसके बाद यहाँ पे आपका जो पैसा है वो तुरंत आपके बैंक अकाउंट के अंदर जो है ट्रांसफ़र हो जाएगा, इमीडिएट, ठीक है। देखिए, काफ़ी लोन एप्लीकेशन ऐसा है कि जिसमें आज आप लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो कल अप्रूवल आएगा, परसों आपको पैसा मिलेगा। इसको तो इमरजेंसी लोन ऐप्स हम नहीं बोल सकते हैं। इमरजेंसी मतलब क्या, अगर मैं अभी अप्लाई करता हूं तो दो से पाँच मिनट दस मिनट के अंदर रिसीव होना चाहिए, क्योंकि मेरा काम ही नहीं बनेगा तो इससे लोन लेने का क्या मतलब है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप इंटरेस्ट को समझना चाहते हैं तो यहाँ पे कंपनी ने कह रहा है कि अगर आप सपोज डेट मान लेते हैं कि पंद्रह हज़ार का लोन लेते हैं, ठीक है, और छत्तीस परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट लगता है, छः महीना का आपको टाइम दिया गया है, तो यहाँ पे जो प्रोसेसिंग फ़ी कटेगा वो आठ सौ छब्बीस रुपया कटेगा। टोटल जो आपके बैंक अकाउंट के अंदर जो पैसा रिसीव होगा, जो जीएसटी है, प्रोसेसिंग चार्ज है, ये सारा कटने के बाद कितना होगा, तो यहाँ पे देखिए चौदह हज़ार एक सौ तिहत्तर रुपया, और आपका ई एम आई यहाँ पे सत्ताईस सौ उनसत्तर रुपया आएगा प्रत्येक महीना। छः महीना तक आपको ये अमाउंट डालना है और टोटल जो आप यहाँ पे रिपेमेंट करेंगे वो होगा सोलह हज़ार एक सौ सोलह रुपया।
मतलब यहाँ पे चौदह दो दो हज़ार का यहाँ पे एक्स्ट्रा आपको चार्ज लगेगा अगर पंद्रह हज़ार का लोन मिल रहा है। और इस प्रकार का अगर आप पचास हज़ार ले रहे हैं तो उस हिसाब से यहाँ पे ये सारा चीज़ कुल कैलकुलेट होगा, तो वो आप यहाँ पे देख लेना, यहाँ पे कंपनी ने बताया। चलिए अब यहाँ पे ये जो कंपनी है ये एनबीएफसी से रजिस्टर है, तो यहाँ पे देखिए कंपनी ने यहाँ साफ मेंशन कर रखा है कि एनबीएफसी रजिस्टर कंपनी है, हमारा कोई भी दिक्कत नहीं होगा, जो भी डॉक्यूमेंट्स आप देंगे वो सेव एंड सिक्योर रहेगा। यहाँ पे मुथूट फाइनेंस का आपने नाम जरूर सुना होगा, ठीक है। मुथूट फाइनेंस यहाँ पे देखिए I I F L F L finance, उसके बाद H D P, Mamata project, उसके बाद काफ़ी कंपनियों के साथ इनका टाइप है। ये पांच कंपनियों के साथ मिलकर जो है यहाँ पे लोन प्रोवाइड करवाता है आपका प्रोफाइल के हिसाब से, ठीक है। अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्या है, तो एलिजिबिलिटी में आपका जो मिनिमम सैलरी है, आपके पास तो सबसे पहले तो इनकम होना ही चाहिए, क्योंकि अगर आप लोन ले रहे हैं तो पेमेंट भी करना है, तो मिनिमम सैलरी यहाँ पे बारह हज़ार पर मंथ होना चाहिए। और एज लिमिट का यहाँ पे ध्यान रखना है, एज लिमिट बाईस से लेके उनसठ साल के बीच में होना चाहिए। अगर इससे कम है तो फिर अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि लोन तो क्राइटेरिया के हिसाब से ही मिलेगा, वैसे आप अप्लाई करेंगे तो रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये है यहाँ पे डिटेल्स, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स भी देख लीजिए कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स देना पड़ेगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पे सबसे पहले बोला गया है कि सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को जैसे ही डाउनलोड करेंगे बेसिक इन्फॉर्मेशन डालना है। बेसिक इन्फॉर्मेशन में नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, ये सारा डिटेल्स होता है, इसको आप फिल कर लेना। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, आपको अपलोड करना है, ठीक है, ये आपका डॉक्यूमेंट्स। डॉक्यूमेंट्स में क्या अपलोड करना पड़ेगा, यहाँ पे साफ लिखा है, देखिए पैन कार्ड, सेल्फी, आधार कार्ड, ठीक है, तीन महीना का यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट, तीन महीना का बैंक स्टेटमेंट देना है। बैंक स्टेटमेंट इसलिए मांगा जा रहा है क्योंकि जो भी आपका इनकम है उसको आप यहाँ पे प्रूव करेंगे। देखिए एक कहावत आपने सुना होगा कि जिसके पास पैसा है उसी को ही पैसा मिलता है। अक्सर आपने देखा होगा कि बड़े जो लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, उसको लोन दिया जाता है, लेकिन जो गरीब लोग हैं उसको लोन नहीं मिलता है, क्योंकि बैंक को भी पता है कि अगर मैं इसको दे दूंगा तो वे मुझे रिपेमेंट नहीं करेगा। इसी प्रकार का loan apps भी देखता है कि अगर आपके पास इनकम है, आप इनकम जनरेट करने वाले लोग हैं तो आपको लोन मिलेगा। तीन महीना का बैंक स्टेटमेंट, आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर जो है लिंक होना चाहिए, क्योंकि अभी के समय में फिजिकल डॉक्यूमेंट्स नहीं देना है, आपका जो पूरा प्रोसेस है वो डिजिटल ही होगा, पूरा आपको डिजिटल करना होगा। उसी में आपका जो आधार कार्ड है उसमें आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, क्योंकि उसमें आपका ई सिंगिंग का एक प्रोसेस होता है जिसको आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद आप और लोन कंपनी के बीच में एक एग्रीमेंट पेपर बन जाएगा, ठीक है, कि आपने इतना तक का लोन लिया है, इतना अमाउंट लिया है, इतना दिन के लिए लोन मिला है, इतना इंटरेस्ट लगा है, तो उसको आपको एक प्रकार का सिग्नेचर ही बोल सकते हैं। लेकिन उसको ये लोग जो है आधार वेरिफिकेशन के माध्यम से करते हैं, तो इसलिए ई ई के वाई सी इनका जो है नाम रखा गया है, ठीक है। तो ये सारा डिटेल्स यहाँ पे है। चलिए अब इनका कस्टमर केयर का नंबर भी अवेलेबल है। अगर आपको मान लेते हैं कि कोई प्रॉब्लम आ जाता है तो यहाँ पे कस्टमर केयर का नंबर यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, इनका मेल अवेलेबल है। मेल पर आप इनको कांटेक्ट कर सकते हो, जो भी क्वेरी है उसको लिखिए, उसका जवाब मिल जाएगा। कंपनी कहाँ का है तो कर्नाटक का कंपनी है, बेंगलोर सिटी के अंदर इनका रजिस्टर किया हुआ सारा ऑफिस है, ठीक है। अब एप्लीकेशन का नाम क्या है तो एप्लीकेशन का नाम है यहाँ पे Neera instant personal loan app. Application का रेटिंग है यहाँ पे 4.2 का। जैसे कि मैं हर एक वीडियो में आप लोगों को कहता हूँ कि कम रेटिंग वाला एप्लीकेशन पर ट्राई नहीं करना है, कम से कम चार पॉइंट से ऊपर होना चाहिए। तो एप्लीकेशन यहाँ पे ठीक ठाक है, 4.2 एप्लीकेशन का यहाँ पे रेटिंग है और लगभग दो लाख बत्तीस हज़ार से भी ज़्यादा लोगों ने रिव्यू भी दिया है एप्लीकेशन का। लोन लेने के बाद आप भी अपना रिव्यू दीजिएगा कि इस एप्लीकेशन में किस प्रकार आपको लोन मिला, इंटरेस्ट कहीं हाई तो नहीं लगा, क्या एप्लीकेशन परेशान तो नहीं कर रहा है, तो ये सारा रिव्यू होता है, ठीक है। डाउनलोड यहाँ पे देखिए, डाउनलोड है 10 मिलियन, तो एक मिलियन में 10 लाख, एक करोड़ लोग एप्लीकेशन को इंस्टॉल किए हैं मोबाइल फ़ोन पे। तो इससे कंफर्म हो रहा है कि एप्लीकेशन ट्रस्टेड एंड NBFC है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए review, this app is a offer instant loan with the promote distribution in application के बारे में जिसको जो अच्छा लगा है अपना अपना ओपिनियन यहाँ पे दिया है। लेकिन जितना भी ओपिनियन आप देखेंगे फाइव स्टार रेटिंग के साथ प्ले स्टोर पर अवेलेबल है और लोगों ने अच्छा अच्छा रिव्यू इस एप्लीकेशन के बारे में दिया है। तो किसी भी एप्लीकेशन का रिव्यू एंड रेटिंग को देख कर ही आप डिसाइड कर सकते हैं कि इस एप्लीकेशन किस प्रकार का हो सकता है। क्योंकि देखिए जो लोन लिया, जो उसको किस प्रकार का फील हुआ इस एप्लीकेशन से लोन लेने के बाद, वो अपना ओपिनियन को क्या करते हैं, सबमिट करते हैं। तो इससे कंफर्म हो जाता है कि हाँ ये एक ट्रस्टेड लोन कंपनी है। तो अगर आप ट्राई करना चाहें तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी मैं बता दूं कि मैं किसी भी एप्लीकेशन को प्रमोट नहीं करता हूँ, मेरा काम है सिर्फ आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देना, सही जानकारी देना। अगर आपको काफ़ी ज़्यादा पैसे की नीड है, इमरजेंसी है, आप लोन लेना ही चाहते हैं तभी ट्राई करना है, अन्यथा पहले दोस्त, रिश्तेदार या तो फिर फ्रेंड से आपको मदद मांगना चाहिए। अगर वहाँ से नहीं मिल पाता है तभी लोन लेना। बाकी इस एप्लीकेशन से लोन अगर आपको नहीं मिलता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कीजिए, वहाँ पे हमारे चैनल पर बहुत सारे वीडियो का लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। हर एक वीडियो में अलग अलग जो है टॉपिक को कवर किया गया है, जैसे कि आपके पास सैलरी स्लिप नहीं है, आपके पास इनकम प्रूफ नहीं है, आपका CIBIL स्कोर थोड़ा ख़राब है, तो ऐसा तो है नहीं कि आपको लोन नहीं मिल सकता, मिल सकता है, बस आपको सही एप्लीकेशन पर ट्राई करना पड़ेगा, सही एप्लीकेशन पर जो है सबमिट करना पड़ेगा। तो कुछ ये इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताया और मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में रह गया है या आप हमसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो Teligram चैनल का जो लिंक है वो भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दिया है, तो वहाँ से डायरेक्टली आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी अगले।